छः हजार करोड़ रुपए का मार्केट कैप रखने वाली mishra dhatu nigam limited पिछले एक साल के अंदर भी कोई खास रिटर्न नहीं है, नीचे जाती ही जा रही है। तो क्या आप इसके अंदर फंस चुके हैं? यदि नई बाई करने का सोच रहे हैं ना तो वीडियो पूरा देख लेना, आपके सभी डाउट्स इसके अंदर क्लियर हो जाएंगे। क्योंकि हम स्पेशली बात करें तो ये टाइटेनियम और अदर स्पेशल मेटल्स बनाती है। स्टॉक का पी एट्टी सेवन का है, अपने इंडस्ट्रीज पी के आसपास ही है, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन बड़ी बात यह है कि आर ओ ई और आर ओ सी दोनों दस से नीचे है। दूसरी बड़ी बात यह है कि स्टॉक अपने बुक वैल्यू से लगभग छः गुना हाई वैल्यू पर ट्रेड कर रहा है। और तीसरी बड़ी बात यह है कि पिछले पाँच सालों में इसकी सेल्स ग्रोथ केवल आठ परसेंट से गिरा हुई है। और तीसरी बुरी बात यह है कि इसने पिछले तीन सालों में केवल ग्यारह का आर ओ ई मेंटेन करके रखा हुआ है। और चौथी बुरी बात यह है कि कंटिन्यूसली हम इसका दस क्वार्टर का रिजल्ट उठाकर देख लें तो हर क्वार्टर हमें प्रॉफिट कम होता हुआ ही नजर आ रहा है। और इससे भी बुरी बात यह है कि लास्ट चार क्वार्टर के अंदर इसकी सेल्स ग्रोथ पचास परसेंट से घट चुकी है। और पांचवी बात यह है कि कंपनी के ऊपर बोरोइंग्स लगभग अभी साढ़े चार सौ करोड़ रुपए की है, जहाँ इनका मेनली इंटरेस्ट पे करने में जा रहा है। कंपनी के पास हालांकि रिजर्व भी बारह सौ करोड़ रुपए की, जो बड़ी बात नहीं है। और छठी बड़ी बात यह है कि डी I S अपने चौदह परसेंट को स्टॉक को कम करती करती कर दी, अब लगभग केवल साढ़े आठ परसेंट के आसपास लेकर आ चुकी है, जो छः परसेंट कम होता है डी I S के स्टॉक में से। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि स्टॉक अपने रिसेंट हाई से अभी लगभग छत्तीस परसेंट डिस्काउंट पर हमें देखने को मिल रहा है। यदि अभी सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट अच्छे आते हैं, कंपनी प्रॉफिट में आती है और लगभग तीन सौ पैंतालीस रुपये के आसपास सस्टेन करके ऊपर निकलती है, तो हम बाई करने के प्लान करेंगे, वरना इसे अवॉइड करेंगे, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारा रिजेक्शन हमें देखने को मिलेगा। कंपनी लॉस में खड़ी हुई है, सेल्स के अते पते नहीं है, प्रॉफिट ग्रोथ लॉस में जाता जा रहा है। यदि स्टॉक यहाँ से भी रिवर्सल लेना स्टार्ट करेगा तो चार सौ रुपये के आसपास जाने के बाद वापस आपको डिप टू डिप नीचे जाता हुआ देखने को मिलेगा। चलिए मिलते हैं दूसरे वीडियो में, जब तक के लिए ख्याल रखिएगा और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, क्योंकि हमें पूरे एक लाख लोगों का परिवार बनाना है। कब तक? वो भी केवल इकतीस दिसंबर तक, जिसमें केवल और केवल दो महीने ही बचे हैं। चलिए मिलते हैं, जब तक के लिए पैसा बचा कर रखिएगा और पैसा लगाकर पैसा बनाते रहिएगा।